नमस्कार, मैं कशिश और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। आज हम बात करने वाले एक बड़ी खुशखबरी को लेकर। जी हाँ, ये बात है यहाँ पर navneet rana और उनके पति ravi rana को लेकर, क्योंकि सभी को मालूम है कि अभी महज दो दिन लगभग हो गए हैं उन्हें जेल से छूटे हुए और अभी अस्पताल में ही भर्ती है यहाँ पर navneet rana. लेकिन जो बड़ी खुशखबरी है पहले उसकी बात कर लेते हैं। कोर्ट ने यहाँ पर बात की है कि इतना बड़ा मामला नहीं था कि राजद्रोह का इल्ज़ाम लगा दिया गया। मामला महज इतना था कि दे कि कहा जा सकता था कि दोषी है या फिर दोषपूर्ण है, इस तरीके की बात यहाँ पर कही है कोर्ट ने। तो इससे तो साफ मालूम चलता है कि कहीं ना कहीं कोर्ट राजद्रोह का मामला हटाने की पूरी कोशिश करे, क्योंकि आम सी बात है हमारे देश भारत देश में लोकतंत्र है और लोकतंत्र में कोई भी अपनी बात रख सकता है, लेकिन जब तक किसी की आज़ादी को ठेस ना पहुँचाए तब तक। वहीं navneet rana और ravi rana ने उस जो उद्धव ठाकरे हैं उनके घर, उनके आवास मातोश्री के बाहर जाके हनुमान चालीसा पाठ करने की कही थी, लेकिन महज कुछ देर बाद ही उन्होंने अपना फैसला वापस ले लिया और अपने घर पहुंच गए। लेकिन क्या हुआ उसके बाद पुलिस ने गिरफ्तार किया। हंगामा इतना ज़्यादा बढ़ता चला गया कि गिरफ्तारी हुई और उसके बाद राजद्रोह का इल्ज़ाम लगा दिया गया। तेरह दिन तक जेल में रहे थे राणा दंपति, वो भी दोनों अलग-अलग। फिर तस्वीरें सामने आई कि अस्पताल में भर्ती कराया गया था navneet rana को और उसके बाद तो हमने देखा है कि उनकी हालत बद से बदतर हो गई, लगातार बिगड़ती चली गई। लेकिन अब जिस तरीके से तस्वीरें आ रही है, जिस तरीके से कोर्ट के फैसले आ रहे हैं, तो चलिए इस रिपोर्ट में जानते हैं कि आखिरकार राजद्रोह का मामला क्या होता है और ये पूरा मामला किस तरीके से इतना ज्यादा सुर्खियों में बन गया। बता दें कि निर्दलीय सांसद navneet rana और उनके पति ravi rana जेल से रिहा हो चुके हैं। तेरह दिन जेल में काटने के बाद उन्हें जमानत दे दी गई है। अब कोर्ट ने जिस आधार पर उन्हें जमानत दी थी वो ऑर्डर भी सामने आ गया है। ऑर्डर में साफ तौर पर कहा गया है कि राणा दंपति पर राजद्रोह का मामला नहीं बनता है। विशेष अदालत के न्यायाधीश आर एन रोकाड़े ने बुधवार को अपने फैसले में कहा था कि राणा दंपति ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सीमा को लांघा जरूर है, लेकिन सिर्फ अपमानजनक टिप्पणी या बयान ही राजद्रोह लगाने के लिए पर्याप्त नहीं है। राजद्रोह सिर्फ तभी लगाया जा सकता है जब हिंसा का सहारा लेकर सार्वजनिक शांति को भंग करने का प्रयास हो। कोर्ट ने जोर देकर कहा कि राणा दंपति के बयान दोषपूर्ण जरूर है, लेकिन इसे राजद्रोह का आधार नहीं बनाया जा सकता। जज ने अपने फैसले में आगे ये भी कहा कि राणा दंपति ने किसी को भी हथियार लाने को नहीं कहा था, उनके बयानों की वजह से कोई भी हिंसा नहीं भड़की। ऐसे में तमाम सबूतों को देख कहा जा सकता है कि आईपीसी की धारा 124 ए तहत मामला दर्ज नहीं हो सकता।
बेल ऑर्डर में सरकार के वकील की उस दलील को भी खारिज किया गया है, जहां पर कहा गया था कि राणा दंपति ने सरकार गिराने की साजिश में ऐसे बयान दिए थे। इस पर कोर्ट ने कहा कि जो भी घोषणा हुई की गई थी उससे यह नहीं समझा जा सकता कि हिंसक तरीके से सरकार गिराने का प्रयास हुआ। सरकार के प्रति नफरत या असंतोष भी नहीं दिखता है। अब राजद्रोह का मामला तो नहीं बनता, लेकिन कोर्ट द्वारा navneet rana और उनके पति को जमकर फटकार पड़ी है। स्पष्ट कर दिया गया है कि राणा दंपति द्वारा सीएम उद्धव ठाकरे के खिलाफ जिस प्रकार की बयानबाजी की गई थी वो आपत्तिजनक है। इस बारे में विशेष अदालत के न्यायाधीश आर एन रोकाड़े कहते हैं कि नेताओं की शांति बनाए रखने में अहम भूमिका रहती है। उनकी बातों का ज़्यादा मान भी इसलिए रहता है क्योंकि कई लोग उन्हें फॉलो करते हैं, उन पर अपना विश्वास जताते हैं। ऐसे में राजनेताओं की ज़्यादा बड़ी जिम्मेदारी रहती है, उनके द्वारा किए जा रहे भाषणों का असर भी ज़्यादा रहता है क्योंकि वे किसी पद पर आसीन रहते हैं। तो वही
अब आपने इस रिपोर्ट में ये तो सुना ही कि कोर्ट ने तो फैसला ले लिया है एक तरीके से कि ये सिर्फ दोषपूर्ण था, इतना बड़ा मामला नहीं कि राजद्रोह का मामला लगाया जाए। लेकिन कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे की सरकार इस चीज़ से नाखुश नजर आ रही है, क्योंकि आपको बता दें कि अमरावती से जब चुनाव हुए थे तो भारी बहुमत में जीती थी निर्दलीय सांसद navneet rana और 25-30 साल लगभग यहाँ पर शिवसेना के एक नेता थे जो लगातार जीत रहे थे, उनको हरा दिया गया navneet rana के द्वारा, जिसका जो गुस्सा था, जो नफरत थी, वो लगातार दिन पर दिन बढ़ती चली गई शिवसेना में। और अब डर है यहाँ पर उद्धव ठाकरे को कि कहीं मेरी सीट भी खतरे में ना हो, कहीं navneet rana मेरी सीट ना ले जाए, इस चीज़ का खतरा भी लगातार बना हुआ है। तो आपकी क्या राय है इस चीज़ को लेकर? क्या लगता है कि अब पद यहाँ पर navneet rana ले सकते हैं उद्धव ठाकरे का? तो अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और बाकी ऐसी बड़ी खबरों के लिए बने रहिए NEXT9NEWS पे।